निए मेरा सवाल जो नौवे दिन रोजा रखनाा है उसके मुतादिख है कि वह इस साल मैं जहां रहे हम जर्मनी में रहा हूं तो यहाँ वो साटरड़ को पड़ा था और शेख में ने पढ़ा कि शेख अलबानी का वो पढ़ा था तो उसके अंजर उन्होंने बोला था कि साटर्डे को नहीं रखना है रोता है अगर वो ना हुए देनों तो भी तो शेख में तो रहा सा कन्फीज होगे हैं आप जर्मनी में जर्मनी में नौ तारीक साटर्डे को पढ़ रहा है जी तो आप मेरे एक सवाल का जवाब देजिए इंशाल्ला उसी के अंदर आपके सवा का रोजा रहा चाते हैं तो फिर सटर्डे क्यों आया भी इसमें कि आपकी आप जो है अरफा का रोजा रख रहे हैं ना कि आप सटर्डे का रोजा रख रहे हैं जब रमजान में भी जो आयाम होते हैं वो साथ दिन के होते हैं हफते में साथ दिन होते हैं तो जब हम रमजा हम प्रणान का रोजा र१़ाएं कि ने रमज़ां का रखए लग हैं तो आप आरफा का रख रर्ख रहे हैं तो यहां से आपको समझ जाना चाहिए कि आप सटेंडे का रोजा नहीं रख रहे हैं वह पड़ रहा है वह दूसरे दिन भी पड़ जकता था तो आप अरफा का रोजा रख रख रहे हैं, तो पहली बात तो ये, डूसरी बात ठोड़ी इसमें तफसील है, वो ये कि अल्ला हंगे नभी quindi की एक हदीस है कि सनीचर का रोजा यह उख सब सटर्डे का रोजा मत रखो सटर्डे का रोजा मत रखो एक और हदीष ए Taylor की रखे नभी रस्तलम की जिसमे है जुमा का रोज़ा रखने से भी मना किया गया है सवाल यह है कि इसका मतलब क्या है इसका जवाब एक दूसरी हदीष के अंदर मौजूद है अजम्हा का दिन था, जम्हा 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 का दिन अगर जुमा से एक दिन पहले आपने रखा है, या एक दिन बात में भी आप रखना चाहते हैं, तो जुमा का रोजा रख सकते हैं, अब आप ये बताईए कि कोई आदमी जुमा का रोजा और जुमा के एक दिन बात का रोजा रखे तो जुमा के एक दिन बात कौन सा दिन पढ़ेगा, आटो में ती सनीचर पढ़ेगा, तो गोया कि सनीचर का रोजा तनहा रखना ये जाएज नहीं है नफली रोजा सनीचर को बेगेर किसी सबब के खुशूसियत के साथ सिर्फ सनीचर का रोजा रखना ये जाएज नहीं है तो शरीयत के किसी हुक्म को जानने के लिए उस मसलेख से मुतालिक तमाम हदीशों को एकठा करेंगे फिर किसी नतीजे पर पहुचें तो खुलासा ये है इस लाइन को आप याद रखें कि नफली रोजा बेगेर किसी सबब के तनहा सनीचर को या तनहा जुमा को नहीं रख सकते अब यहां पे तो आप रोजा रख रहे हैं पहली बात तो आप सनीचर का रोजा नहीं रख रहे हैं आप अरफा का रोजा रख दूसरी बात अगर कोई आपसे कहे भी कि भाई इशे बताएजे कि इसका सबब है तो आप uns के बता है, मैं उस सबब की मज़े से रोज़ा रख रहा हूं मैं ऐसे नहीं रख रहा हूं, मैं एक सबब से रख रहा हूं और वो सबब है यो में आरफा जैसे मिसल के तोर पर कुछ आवकात ऐसे हैं जिन में नफली नमाज पढ़ ना ये मम्नू है जैसे असर के बाद से लेकर के मगरिद तक नफल नमाज पढ़ना ये मना है लेकिन अगर आप मस्जिद में दाखिल हुए तो क्या आप तहीतल मसजिद पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे सहीर बाल के मताबिक आप पढ़ोगे और शेयर अलमादी रह्मालल् journalism का भी यही मानना है कि आप तहीतल मसजिद पढ़ोगे असर के बार तो यहाँ तो भाई ऐसर के बान नमाज पड़ने से मना किया गया है फिर आप कहीं तो बस्जिक तैसे पढ़ एजाहिर आप यही कहोगे कि यहाँ पर सबब पाया गया है मैं बेगैल सबब के नहीं पढ़ रहा हूँ तो इसी तरह से वो जो आप रोजा रख रहे हो वो उसका सबब है वो है योमे अरफा और दूसरी तब से कवी बात ये कि हम सनीचर का रोजा नहीं रख रहे हैं हमारे दिमाग में सनीचर नहीं है हमारे दिमाग में योमे अरफा है जी वाज़ air ¿shake? जैसे कि उसके अंदर उन्होंने एक बहुते है उन्होंने रॉस्पा कि आगर मन्डे थस्डे का आगर जैसे रोजा रहता है और अगर जैसे मन्डे को कोई इन्सान रखते है मन्डे थस्डे लेकिन उस दिन एड़ होती है तो तो तमाम पुका उसको मना करेंगे क्योंकि जीत का दिन है तो लेकिन मैं समझ गा मैं बताता हूं इसको ये मैंने भी सुन रखा है शेख खल्बानी रह्मुल्ला की ये दलील है और बहुत कवी दलील है इसमें कोई शक नहीं है और अलहम्दिल्ला वो शेख खल्बानी कोई आम आलिम नहीं है शेख खल्बानी अपने जमाने के आप कह सकते हो कि सबसे बड़े ओल्मा की अगर आप लिस्स बनाओगे तो उनका नाम शायद उपर आए वो इतने जलील उल्कदर जो है आलिम दीन है तो उनका उनकी इजद, उनका इहतराम, उनके इलम की खदर ये अपनी जगे पर लेकिन जो है दलायल अपनी जगे पर शेख खल्बानी रहम अल्ला का इतराज ये है कि अगर मान लिजिए एद का दिन, एद के दिन रोजा रखने से अगर अगर इद का दिन सोमवार को पड़ जाए और कोई कहे कि नभी शल्बानी रहम अल्ला का इतराज है क्या इतराज वाज़ है इसके खर्श दावार के लिए ये ये वाज़ है शेख इसका जवाब ये है कि देखिए जो इद का दिन है वो इद का दिन किसी भी दिन पड़े इद का दिन हपते के साथो दिनों में से किसी दिन भी पड़े अल्लाहरबुलालमीन ने इद के दिन में रोजे की सलाहियत ही नहीं रखी है इद के दिन में रोजा रखने की सलाहियत ही नहीं रखी गई है शरीयत के अंदर वो इद का दिन हफते के साथो अयाम में से किसी दिन भी पड़े उस दिन रोजा रखना हराम है हर सूरत में तो गोया कि उसके अंदर रोजा रखने की यह खुबी और सलाहियत और अहलियत जो होती है वो अहलियत नहीं है शरीयत नहीं रखा है जबकि जो सनीचर का दिन है सनीचर के दिन रोजा रखने की अहलियत और सलाहियत मुझूद है उसकी दलील क्या है उसकी दलील ये है कि सनीचर का दिन जब रमजान में पढ़ता है तो आप रोजा रखते हो सनीचर के दिन के गोया कि सनीचर के दिन के अंदर से अहलियत खत्ब नहीं है मुकमल तोर से सनीचर का दिन इस काबिल है कि उसका रोजा रखा जा सके जब कि ईद का दिन किसी भी तरे से उसके अंदर रोजा रखे जाने की तलाहियत मुझूद नहीं है लहाजा इसको दूसरे के उपर प्यास करना बिल्कुल भी सही नहीं है